Hello everyone, welcome to our channel N C E R T Teaching Zone. तो आज के इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ की N C E R T English book Marigold की पोएम करेंगे जिसका नाम है noses. तो इस वीडियो में हम पोएम को एक्सप्लेन करेंगे with word with word meaning और उसके साथ साथ ही क्वेश्चन आंसर भी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, let's start. तो देखिए, पोएम को शुरू करने से पहले हम इसमें आए हुए कुछ वर्ड्स हैं जिनकी मीनिंग जान लेते हैं, ताकि जब वो पोएम में आएंगे तो उनका जो मीनिंग है हम आसानी से समझ सकेंगे। तो देखिए, सबसे पहला वर्ड है हमारा वो है मिरर। मिरर मीन्स होता है शीशा। देखिए, सबसे पहला वर्ड है मिरर। मिरर मीन्स होता है शीशा। फनीस यानी मज़ेदार, स्टक माने चिपकाना, होल्स माने छेद, ब्रीथिंग यानी कि सांस लेना, स्पेस यानी जगह, स्पेयर, स्पेयर माने होता है अतिरिक्त, अतिरिक्त यानी एक्स्ट्रा जो चीज़ होती है हम उसे कहते हैं स्पेयर। उसके बाद देखिए गिगल, गिगल मीन्स होता है हंसना या गुदगुदाना, और शाउट मीन्स होता है चिल्लाना। तो ये सारे वर्ड हमारी पोएम में आने वाले हैं। तो चलिए पोएम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, हमारी पोएम का नाम है noses. Noses यानी कि नाक के बारे में ये पोएम है। तो चलिए पहले पोएम पढ़ लेते हैं। I look in the mirror and look at my nose. It's the funniest thing the way it grows, stuck right out where all of it shows, with two little holes where the breathing goes. I looked in the mirror and saw in there the end of my chin and the start of my hair, and between there is not much spare space to spare with my nose, like a handle sticking there. If ever you want to giggle and shout and can't think of what to do it about, just look in the mirror and then no doubt you will see how funny your nose stick out. देखिए, इसके जो राइटर है वो है एलिन फिशर। तो देखिए, noses जो है एक पोयम है जिसमें एक लड़की आपको दिख रही होगी जो कि मिरर में यानी कि शीशे में देख के कह रही है कि I looked in the mirror, जब मैं शीशे में देखती हूँ, and look at my nose, और जब मैं अपनी नोज को देखती हूँ, it is the funniest thing the way it's go, तो ये मुझे सबसे फनीस्ट थिंग लगती है, यानी कि बहुत ही मजाकिया एक प्रकार की लगती है कि ये कैसे हमारे चेहरे पे उगी हुई है, कैसे हमारे चेहरे पे लगी हुई है, इसको देख के मुझे बहुत हंसी आती है, यानी बहुत फनी सी चीज़ लगती है। Stuck stuck right out where all it shows, कि कैसे वो स्टक राइट आउट वहाँ पर कैसे लगी हुई है, with two little holes where the breathing go, और जिसके नीचे दो क्या है छोटे छोटे छेद भी हैं, आपको दिख रहा होगा नोज में, या जिसके नीचे क्या है दो नोज होती है, यहाँ पर दो छोटे होल्स होते हैं जिससे कि हम ब्रीथिंग गो, जहाँ से सांस आती है और जाती है, यानी कि जहाँ से इनसे हम सांस लेते हैं, दो छोटे छोटे छेद भी हैं हमारी नोज में।
फिर कह रही I looked in the mirror, और जब मैं शीशे में देखती हूँ, and saw in there the end of my chin and the start of my hair, और मैं देखती हूँ कि जहाँ पर मेरा चिन इंड हो जाता है, यानी कि जहाँ पर ये हमारा चिन इंड हो जाता है, यानी कि जहाँ पर हमारा चेहरा ख़त्म होता है, and the start of my hair, और जहाँ पर हमारा जहाँ से हमारे सिर के बाल शुरू होते हैं, यानी कि ये वाला स्पेस जिसे हम फेस कहते हैं, तो वहाँ पर क्या है, एंड बिटवीन दिया, इसके बीच की जो जगह है, ठीक है, जो ये बीच की जो जगह है जिसमें हमारी आँखें, नाक और मुंह है, इज़न्ट मच स्पेस, तो यहाँ पर इतना ज़्यादा स्पेस नहीं है to to spare with my nose, जो कि मेरी जिसमें मेरी नोज क्या स्पेयर हो सके, उसमें लग सके, लाइक अ हैंडल स्टिकिंग दिया, तो वहाँ पर उसको कैसे लगा के दे दिया गया, हैंडल, यानी कि जैसे कि कोई हैंडल होता है, आपने देखा होगा नोज का शेप कैसा होता है, हैंडल की तरह होता है, यूँ होता है ना, तो कह रहा है कि ऐसे हमारी नोज को वहाँ पे चिपका दिया गया है जैसे कि कोई हैंडल हो। तो आपने देखा हो कोई आपको ऐसे पकड़ने की कोशिश तो आपके नोज को ही पकड़ता है क्योंकि वो आगे को उभरी हुई होती है, तो इसलिए उसको देख के हंस रहा है कि हमारे चेहरे पे वो एक हैंडल की तरह पे वहाँ पर स्टक कर दी गई है। If ever you want to giggle and shout, अगर आपको कभी हंसना हो या फिर कभी चिल्लाना हो, and can't think what to do about, और आपको ये समझ में नहीं आ रहा हो कि हमें हंसने के लिए कोई किस पे हंसे हम या फिर किसको देख के हम चिल्लाएं, तो आप क्या करो, कह रहे हैं कि just look in the mirror and then no doubt, तो आप शीशे में जाके देखिए, एंड नो डाउट, तो उसके बाद आपको कोई डाउट की ज़रूरत नहीं, कोई उसमें दुविधा नहीं है कि you will see, आप देखेंगे कि how funny your nose stick out, कि आप देखें ज़रा गौर से देखें तो आपको लगेगा कि जो आपकी नोज़ है कितनी फ़नी है, कितनी मजाकिया है, कि कैसे हमारे चेहरे पे वो चिपकी हुई है, तो उसको देख के आपको खूब हंसी आएगी। तो ये वो लड़की कह रही है। तो ये है इसके राइटर एलिन फिशर। अब देखिए इसमें कुछ न्यू वर्ड आए हैं। पहला वर्ड आया है मिरर, जिसके हमने वर्ड मीनिंग में हमने पढ़ा था शीशा, फनीस मजाकिया, ब्रीथिंग, स्टकिंग और गिगल। तो हमने ये सारे वर्ड पढ़ लिए थे। अब देखिए इसके कुछ क्वेश्चन आंसर है, तो चलिए इन क्वेश्चन आंसर को भी कर लेते हैं। तो देखिए इसमें पहला क्वेश्चन है, why does people why does the poet feel that the nose is a funny thing. तो जो पोएट है इसका, जो वो क्यों सोच रहा है कि हमारी जो नोज है एक फनी थिंग है, क्योंकि the poet feels that the nose is funny thing because it is stuck on the face, क्योंकि वो हमारी जो नोज है वो कहाँ हुई है, stuck on the face like a handle and it has two little holes, क्योंकि वो हमारे चेहरे पे एक हैंडल की तरह उसको स्टक किया गया है और उसमें दो छोटे छोटे छेद भी हैं, तो इसलिए पोएट को बहुत ही फनी थिंग लगती है। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन है, why is your nose important for you. क्या हमारी नोज हमारे लिए बहुत ज़रूरी है? हाँ बिल्कुल ज़रूरी है, क्योंकि nose help us in breathing. तो क्योंकि क्यों ज़रूरी है, अब no our nose important for us because it help us in breathing, क्योंकि नोज हमारी सांस लेने में मदद करती है। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन है, does the child in the poem like her nose, why do you think so. तो इसमें जो पोएम में जो लड़की है क्या उसको अपनी नोज पसंद थी? तो उसको अपनी नोज पसंद तो नहीं थी, तो इसमें लिखेंगे नो, उसको अपनी नोज पसंद नहीं थी। She think it is the funniest thing, उसको लगता था कि ये बहुत ही फनीएस्ट थिंग है, बहुत ही जिस पे हम हंस सकते हैं, मजाकिया चीज़ है। अब देखिए इसमें लिखा है let's talk. Let's talk में describe a few funny things you have seen, do you do they make you laugh. तो आपने ऐसी कोई चीज़ें बतानी है जिसको देख के आपको हंसी आई हो, जैसे आपने कभी कोई जोक सुना हो या आपने कोई ऐसी ऐसी चीज़ देखी हो जिसको देख के आपको हंसी आ गई, तो आपने वो चीज़ें लिखनी है, उसके बारे में बात करनी है। And what does feature means, तो फीचर्स का मीन्स क्या होता है, फीचर्स क्या होते हैं, किसी को हम देखते हैं तो उसकी जो नाक नक्शे होते हैं उनको हम कहते हैं फीचर। तो आपने उसको डिक्शनरी से उसका मीनिंग भी देखना है। And what are the different kinds of feature of people we come across in the world discuss. तो आपने ये भी डिस्कस करना है कि सारे वर्ल्ड में जो लोग हैं सबके अलग अलग फीचर्स होते हैं, तो उसके बारे में डिस्कस करना है। जैसे कि आपने देखा जो चाइनीज़ लोग होते हैं उनकी छोटी छोटी आंखें होती हैं, और इसके अलावा जो यू के या फिर बाहर अदर कंट्रीज़ जैसे अमेरिका के लोग होते हैं तो वो उनकी स्किन बहुत ब्राइट होती है या फिर वो बहुत लो, तो, तो जो भी उनके फीचर्स होते हैं उसके बारे में आपने डिस्कस करना है। अब देखिए यहाँ पर एक सॉन्ग है, let's sing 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 this song and the march as you sing. तो आपको इस गाने को दो तीन बार आपने रिपीट करना है। देखिए सॉन्ग है आपका, there was a girl so tall and thin and fair, her hair her hair was the delicate shade of ginger. तो आपने इसको गाते हुए मार्च करना है। अब देखिए फन टाइम है, सीट इन अ ग्रुप, आपको ग्रुप में बैठना है। Look at your friend face, आपने अपने फ्रेंड का फेस देखना है। डिस्क्राइब what you see, और आपको देख के बताना है कि आपने क्या देखा, और आपने इन वर्ड का यूज करना है जैसे कि long, round, owl, slanted, sharp, flat. To help you you can use other word also. तो आप जैसे लिख सकते हैं my friend face in owl shape लिख सकते हैं, या फिर राउंड शेप या लिख सकते हैं हिज या हिम नोज is sharp या फिर फ्लैट। तो जो भी आपको फीचर देखते हैं वो उनके बारे में आप यहाँ पर लिख सकते हैं। अब देखिए आपने यहाँ पर क्या लिखना है, what is your favourite fruit. आपने बताना है कि आपका जो फेवरेट फ्रूट है वो क्या है, उसके बारे में आपने इसमें बात करनी है। तो उसके बारे में आपने पांच लाइन लिखनी, जैसे कि अगर आपको अभी तो ज़्यादातर बच्चों का फेवरेट फ्रूट मैंगो होता है, लेकिन आपको जो भी फ्रूट आपका फेवरेट है आपको उसके बारे में लिखना है। जैसे कि हम मैंगो के बारे में लिखें तो लिख सकते हैं कि my favourite fruit is mango और it smell good, it is yellow in colour, it is very soft to eat, it's make a sharp sharp sound, या फिर ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, it is very delicious. तो ऐसे करके आपने यहाँ पे इसके बारे में फाइव लाइंस लिख लेनी है, फाइव सेंटेंसेस बनाने हैं। उसके बाद उसी से रिलेटिव कुछ क्वेश्चन है, जैसे उसके आशा देखना है कि आपने कि how does smell, तो इसकी स्मेल कैसी होगी, तो आप लिख सकते हैं कि it smell good, इसकी स्मेल बहुत अच्छी होती है। And how does it look, अब जैसे आप मैंगो की बात कर रहे हैं तो आप लिख सकते हो कि it its colour या फिर it's look like a yellow and green colour, ठीक है, ये येलो ग्रीन कलर का होता है। And how How do you how does it feel, तो आपको कैसा लगता है ये, हमें बहुत पसंद है तो कि I like very much लिख सकते हैं। And when you bite it what sound does it make, तो जब आप इसको खाते हैं तो कैसी साउंड आती है, शार्प शार्प करके साउंड आती है जब कोई आप मैंगो खाएंगे। और इसका टेस्ट कैसा होता है, how does test, तो आप बोल सकते हैं कि टेस्ट is very delicious, बहुत ही मज़ेदार होता है या फिर खाने में बहुत मीठा होता है, it is Sweety, बहुत स्वीट होता है खाने में, ठीक है। तो आप इसके अकॉर्डिंग आप बता बना सकते हैं। आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करनी है, close your right nostril and with your right thumb. देखिए इसमें एक तरफ से नाक से आपने थंब को दबाना है और दूसरी तरफ से आपने ब्रीथ को आउट और इन करना है। तो ये एक्सरसाइज आपने देखी होगी योगा में, जिसको हम योग में कहेंगे तो अनुलोम विलोम व्यायाम भी इसे कहते हैं, योग भी कहते हैं। तो आपने ये एक्सरसाइज करनी है क्योंकि ये एक्सरसाइज बहुत अच्छी होती है आपकी। इंक्रीज your speed, तो आपकी जो भी स्पीड है उसको बढ़ाएगी, जैसे भी सॉरी आपकी जो हेल्थ है उसको इम्प्रूव करेगी। तो ये एक्सरसाइज आपने करनी है। आप देखिए लास्ट में है let's write, आपने लिखना है do you know a fish breathe from its gills, write two sentence about other animals which can breathe under water. तो देखिए आपको पता है जैसे कि फिश क्या होती है, अपने ब्रीथ से, अपने गिल्स से ब्रीथ करती है। तो ऐसे आपने दो ऐसे जानवरों के नाम लिखने हैं जो कि अंडर वाटर रहते हैं, जो कि वहाँ से अपने गिल्स से कर, जैसे कि क्रोकोडाइल लिख सकते हैं यहाँ पे, फ्रॉक लिख सकते हैं और टर्टल लिख सकते हैं। तो ऐसे आपने दो एनिमल्स के नेम लिखने हैं। अब देखिए नीचे लिखा है पंचुनेट the following passage. देखिए नीचे एक पैसेज दिया गया है जिसमें कि कॉमा या फिर फुल स्टॉप कुछ भी नहीं दिया हुआ है, तो आपने उसमें लगाना है। जैसे कि पहला है इसमें, तो इसमें पहला लेटर कैपिटल होगा तो यहाँ पे आप लिखेंगे मदर फादर, इसमें कॉमा लगेगा। और नीलम का एन भी कैपिटल होगा क्योंकि नीलम क्या एक नाउन है। सैड, अब I have, तो यहाँ पर आई देखिए कैपिटल होगा। गॉट अ फायर इंजन, तो इंजन के बाद यहाँ पे फुल स्टॉप लग जाएगा और आई के बाद यहाँ पे कॉमा लगेगा तभी I have बनेगा। तो यहाँ पे जैसे कि आई फिर ऐसे हैव लिख सकते हैं हम। गॉट अ फायर इंजन, तो यहाँ पे क्या फायर इंजन के बाद आप यहाँ पे लिखेंगे ये फुल स्टॉप लिखेंगे। फिर इसके बाद वर्ड का डब्ल्यू भी कैपिटल होगा आपका, ठीक है। फिर this word, फिर देखिए what this, तो what this के बाद यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगेगा क्योंकि पूछ रहा है कि वो क्या था, ठीक है। अब उसके बाद what this दोबारा से क्वेश्चन मार्क लगेगा। एंड कॉल मदर, मदर ने कहा उसकी, तो यहाँ पे आप आप इसको इन्वर्टेड कॉमा में भी लिख सकते हैं, इन दोनों को इन्वर्टेड कॉमा में। फिर देखिए यहाँ पे फुल स्टॉप हो गया। फिर देखिए some some were confuse by the nose, तो कुछ लोग इससे कंफ्यूज हो गए, तो यहाँ फुल स्टॉप। और उसके बाद यहाँ पर भी देखिए आई कॉमा I have होगा और fire engine mother come and, तो यहाँ पे कॉमा लगेगा एंड सी, तो ये फुल स्टॉप। तो ऐसे आपने इसको फिल करना है।
अब देखिए अब देखिए लास्ट में इसका using red pencil choose and the circle the things whose smell you like and now with a blue pencil circle with the things whose smell you do not like, make five sentence like this. तो आपने देखना है कि जो आपको पसंद है उनको तो आपने किससे करना है, ब्लू पेंसिल से सर्कल करना है, and smell you don't like, जिनकी आपको स्मेल पसंद नहीं उनको आपने रेड से करना है। जैसे कि पेट्रोल की आपको स्मेल पसंद नहीं होगी तो आप इसको रेड से कर सकते हैं। रोज, सैंड, चॉकलेट, जिसकी भी आपको स्मेल पसंद है उसको आपने ब्लू से सर्कल करना है और अदरवाइज को आपने रेड से करना है। अब उसके बाद देखिए यहाँ पर उनके नेम लिख देने हैं। अब यहाँ पर एक पहेली दी गई है, उसके बारे में आपने बताना है what is it. Tall ear, twinkly nose, tiny tail and hop he goes. What is he? Can you guess? I feed him carrot and the watercress. His ears are long, his tail, his tail is small and he does not make any noise at all. Tall ears, twinkly nose, tiny tail and hop he goes. तो ये क्या होगा? तो जो जिसकी बड़े बड़े कान हैं, छोटी सी पूंछ और जो हॉप करके चलता है, तो वो आपको यहाँ पे देखिए फोटो भी दिख रही है, वो किसको, वो कौन है? वो है रैबिट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रैबिट, उसका नाम है रैबिट। अब देखिए नीचे यहाँ पे लिखा है write three pairs of word that rhyming with each other. तो इस पोएम में आपको बताना है कि वो थ्री पेयर बता रहे हैं जो एक दूसरे के राइमिंग है। जैसे कि आप इसमें पहले लिख सकते हैं नोज, नोज का हो जाएगा गोज, तो यहाँ पे नोज और गोज लिख सकते हैं। दूसरा आप लिख सकते हैं इसमें गैस, गैस का हो जाएगा वाटर क्रेस। और तीसरा आप लिख सकते हैं स्मॉल, स्मॉल का हो जाएगा ऑल। तो ये हमारे थ्री पेयर्स बन गए। इसी के साथ ही हमारी ये पोएम कंप्लीट हो गई। I hope आपको ये पसंद आई होगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.